Assalamu alaikum. Five class, how are you? Are you fine? Five class, today our lecture is definitions of grammar. Uh, हम लोगों ने डेफिनेशंस करनी है। कॉमन नाउन, कल हम लोगों ने नाउन की की थी, आज डेफिनेशन है कॉमन नाउन। कॉमन नाउन क्या है? A common noun is a word that names common people, places और थिंग्स। कॉमन नाउन एक ऐसा वर्ड जो चीज़ों को शो करता है, कोई होंगे, कोई सी भी चीज़ होंगी, कोई सी भी थिंग्स हो गई, तो ये क्या है? ये है कॉमन नाउन है। ठीक है, हम हमें नेम से पता चल रहा है कॉमन का जो आम नाउन है वो है। इसमें लोग आ जाएंगी, आम प्लेसेस आ जाएंगी, आम थिंग्स आ जाएंगी। एग्जांपल्स क्या है? मैन, कोई सा भी मैन हो सकता है, कैट, ये थिंग कोई सी भी मतलब चीज़ है, बुक है, स्कूल, ईटीसी, ये सारे क्या है? कॉमन नाउन है। देन डेफिनेशन है प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन क्या है? The names of particular people, place and things are proper noun. P E O P L E people, P L A C E place and T H I N G N G S things, P R T I C U L A R particular people. किसी जो प्रॉपर नाउन है, किसी जो ख़ास शख्स, ख़ास जगह या ख़ास चीज़ के नाम को क्या कहते हैं? प्रॉपर नाउन कहते हैं। ठीक है, they always begin with a capital letters. इन्हें हमेशा स्टार्ट हम लोग करेंगे कैपिटल लेटर से। प्रॉपर नाउन है, ख़ास चीज़ें हैं, तो इट मीन्स कि इसे हम लोग कैपिटल लेटर से इनको स्टार्ट करेंगे। एग्जांपल्स क्या है? माजिद <clears throat> जैसे किसी का नेम हो गया, आ, आप लोगों में से किसी का नेम हो गया। शालीमार गार्डन, शालीमार गार्डन ये पर्टिकुलर प्लेस है, तो शालीमार गार्डन इसे कैपिटल लेटर से लिखेंगे। कायदे आज़म, कायदे आज़म पर्टिकुलर नेम है, तो कायदे आज़म को भी कैपिटल लेटर से लिखेंगे। ये क्या है? प्रॉपर नाउन की डेफिनेशन हो गई। देन हमारे पास डेफिनेशन है काउंटेबल नाउन। काउंटेबल नाउन क्या है? ये हम लोगों ने चैप्टर्स में भी सारे डेफिनेशंस पढ़ी हुई हैं, जो हमारे चैप्टर एंडिंग थे तो उनकी एक्सरसाइजेज में भी ये हमने की थी। अगेन आप लोग यहाँ देख लें, काउंटेबल नाउन क्या है। काउंटेबल नाउन वो हैं कि जिनको काउंट किया जा सके, नेम से ही पता चल रहा है काउंटेबल नाउन जिन्हें काउंट किया जा सके उन्हें काउंटेबल नाउन कहते हैं। डेफिनेशन क्या है? Names of person or things that can be counted. को जो चीज़ें काउंट हो सके, जिन्हें काउंट कर सके, वो क्या कहलाते हैं? Countable are called countable noun, countable noun कहलाते हैं। जैसे एग्जांपल्स हैं एप्पल, एप्पल को इजीली काउंट किया जा सकता है, बैग, बैग काउंट हो सकते हैं, बस, ईटीसी, ये सारी चीज़ें काउंटेड हैं, इन्हें काउंट किया जा सकता है, तो ये क्या है? काउंटेबल नाउन है। ये आप लोगों ने थ्री डेफिनेशंस आज फाइव क्लास करनी है, आप लोगों ने होमवर्क में भी लिखनी है और इन्हें आप लोगों ने अच्छी तरह याद भी करना है। ओके।